Hello dear, welcome back. Episode 12 के पार्ट टू की स्टार्टिंग होती है। कमल जाता है डॉक्यूमेंट्स को लेकर डिनाई के पास, डिनाई के वेयर हाउस। डिनाई कहता है तुम काफ़ी ज़्यादा इम्पेशेंट हो, डॉक्यूमेंट्स कहाँ हैं? कमल कहता है पहले मेरे लोग कहाँ हैं? डिनाई कहता है अगर तुम तुम्हारे लोगों को पहले देखना चाहते हो तो उसके लिए तुम्हें पहले मेरे लिए डॉक्यूमेंट्स को साइन करना पड़ेगा। कमल कहता है तुम काफ़ी बेशरम हो, इट्स डन, मैंने साइन कर दिया है, अब बताओ मेरे लोग कहाँ हैं? डिनाई कहता है वो ठीक है, वो अब तक गायब नहीं हुए हैं। फिर डेनाई अपने आदमी को कहता है उन सबको बाहर लेकर आओ, और फिर बाहर डैनियल, चेरी और किम ये सब आते हैं। कमल किम को ही देखने लगता है। डेनाई कहता है डॉक्यूमेंट्स मेरे हाथ में दे दो। डेनियल रशियन लैंग्वेज में बोलता है कि उसे डॉक्यूमेंट्स मत देना। डेनाई कहता है हे तुम तुम थाई में बात क्यों नहीं करते, तुम चुप रहो। डेनाई कहता है कमोल से कि मुझे डॉक्यूमेंट्स दो, और कमोल किम को ही देखने लगता है। तभी डेनाई सब पर गन कर देता है। डेनाई बोलता है इनमें से कौन तुम्हारा लवर है, बोलो या मैं सबको यहाँ पर शूट कर दूँ। इस पर कमोल कहता है पहले मेरे आदमियों को मेरे पास भेजो, पहले उन सबको मेरे पास भेजो, मुझे दो, उसके बाद मैं तुम्हें डॉक्यूमेंट्स दूंगा। डिनाई कहता है श्योर, ये भी अच्छा होगा। फिर डिनाई डेनियल को देख बोलता है मैं इसे चूज़ करता हूँ, पहले मैं इसे भेजता हूँ। इस पर कमोल कहता है नहीं, पहले मुझे किम दो, पहले मेरे पास किम को भेजो। इस पर किम कहता है नहीं, पहले मिस्टर डैनियल को ही जाने दो। ये सब देख डिनाई कहता है तुम सब अब भी एक दूसरे के बारे में इतना सोच रहे हो, पर मैंने पहले से ही चूज़ कर लिया है और मैं डेनियल को ही भेजूंगा। डिनाई डेनियल को वहाँ भेजता है। डिनाई ने डेनियल पर ही गन किया होता है और कहता है कि मुझे पहले डॉक्यूमेंट्स दो। कमल डॉक्यूमेंट्स नीचे फेंक देता है और डैनियल कमल के पास चला जाता है और डिनाई डॉक्यूमेंट्स को उठा लेता है। तभी वहाँ पर गन चलने की आवाज़ आती है, वहाँ पर फायरिंग स्टार्ट हो जाती है। डिनाई बोलता है व्हाट the hell, अब ये सब क्या हो रहा है। फिर कमोल भी वहाँ पर फायरिंग चालू कर देता है और इस सीन में कमल के बॉडीगार्ड्स भी आ जाते हैं और सब वहाँ पे फायरिंग स्टार्ट कर देते हैं। वहाँ पर गोलियाँ चलने लगती हैं। किम डेनाई के ही पास होता है। किम कमोल को आवाज़ देता है। किम कहता है कमोल, तभी डेनाई किम के सिर पर गन से हमला कर देता है और किम को चोट लग जाती है। कमोल ये सब देख लेता है। कमोल किम के पीछे पीछे जाता है। डेनाई कहता है किम से अगर तुमने शूट किया तो मैं भी यहाँ शूट कर दूंगा। डिनाई कमोल से कहता है। कमोल कहता है पहले तुम अपनी गन नीचे रखो, तुम यहाँ से बाहर नहीं जा पाओगे, तुम समझ गए। डिनाई कहता है तुम्हें क्या लगता है मैं इतना इडियट हूँ, मैं तुम्हारी बातों पर विश्वास कर लूँगा।
तभी डिनाई कमोल के पैरों के पास डॉक्यूमेंट्स देखता है और बोलता है कि ठीक है, क्यों ना हम ऐसा करें, हे कमोल चलो हम एक डील करते हैं, हम एक्सचेंज करते हैं, तुम मुझे डॉक्यूमेंट्स दो और मैं तुम्हें तुम्हारा लवर दे दूंगा। कमोल कहता है ओके। डिनाई कहता है तो ठीक है, चलो पहले हम दोनों गन नीचे रखते हैं सेम टाइम पर। और वहाँ पर डिनाई और कमोल दोनों गन को नीचे रखते हैं और कमोल डॉक्यूमेंट्स देता है और डिनाई किम को कमोल के पास भेज देता है। कमोल किम से कहता है किम तुम ठीक तो हो ना? किम कहता है मुझे लगा था कि तुम नहीं आओगे, मैंने सोचा कि तुम यहाँ नहीं आओगे। कमोल कहता है it's all right, कोई बात नहीं, चलो अब हम घर चलते हैं। और तभी डिनाई गन निकालता है और वो किम की ओर गन को करता है। पीछे से कमोल ये सब देख लेता है और किम को बचाने के लिए कमोल गन के सामने आ जाता है। और तभी वहाँ पर गोली चलती है, गोली चलने की आवाज़ आती है और किम को लगता है कि कमोल को गोली लग गई है। कमोल किम वहाँ कमोल बोलकर चिल्लाने लगता है और किम वहाँ रोने लगता है। पर तभी दिखाते हैं कि गोली कमोल को नहीं डिनाई को लगी होती है। इवान वहाँ पर डिनाई पर गोली चलाता है। इवान डिनाई को शूट करता है और वहाँ पर डिनाई मर जाता है। कमल कहता है इवान से thank you Ivan. और फिर वहाँ डेनियल भी आ जाता है। डेनियल किम से बोलता है किम तुम ठीक तो हो ना? किम कहता है हाँ मैं ठीक हूँ। कमल कहता है किम के सिर पर चोट लगी है, मैं इसे पहले घर लेकर जा रहा हूँ। इस पर डेनियल कहता है हाँ तुम्हें घर पहले जाना चाहिए, तुम्हें चेक करवाना चाहिए। यहाँ डेनियल किम की बात करता है। आगे डेनियल कहता है मैं और इवान यहाँ सब कुछ संभाल लेंगे। कमल कहता है ओके। और तभी वहाँ चेरी आ जाती है। चेरी बोलती है कमोल मैंने तुम्हें धोखा नहीं दिया, डेनाई ने मुझे सब करने के लिए फोर्स किया था। कमोल कहता है मुझे सब पता है, तुम इस बारे में चिंता मत करो, आफ्टर ऑल तुम मेरी दोस्त हो। और फिर वहाँ से किम और कमोल चले जाते। इवान डॉक्यूमेंट्स उठाता है और वो एनवलप के अंदर देखता है कि एनवलप के अंदर डॉक्यूमेंट्स तो है ही नहीं, वो बस एक ब्लैंक पेपर होता है जिस पर कुछ भी लिखा नहीं होता। इवान को पता चल जाता है कि कमोल ने असली में तो डॉक्यूमेंट्स यहाँ लाए नहीं थे। ये देखकर इवान और डेनियल स्माइल देते हैं। आफ्टर ऑल कमोल तो कमोल है और माफिया कमोल सिर्फ अपनी मर्जी से काम करता है। नेक्स्ट सीन दिखाते हैं जहाँ किम और कमोल दोनों अपने घर होते हैं। किम सोकर उठता है। किम के सिर पर चोट लगी होती है। किम को काफ़ी दर्द होता है। कमल कहता है तुम इतनी जल्दी इतनी अचानक कैसे उठ गए, क्या तुम्हें अभी दर्द हो रहा है? किम कहता है हाँ। कमल कहता है ये जल्दी ठीक हो जाएगा, मेरे ख्याल से तुम्हें थोड़ा आराम करना चाहिए, ये लो तुम थोड़ा पानी पी लो, तुम्हें अभी थोड़ा सोना चाहिए। किम कमल के साथ काफ़ी हैप्पी होता है। यहाँ कमल किम का हाथ पकड़ता है। फाइनली यहाँ सब कुछ ओके हो जाता है किम और कमोल के बीच में।
नेक्स्ट सीन दिखाते हैं जहां इवान डैनियल की तोड़ी हुई फ्रेम को ठीक करता है, जिसमें इवान, डैनियल और कमोल तीनों साथ में होते हैं। इवान कहता है डैनियल से, तुम यहाँ मुझे बिना बताए चले आए, बस इसलिए कि तुम्हें लगा कि तुम्हारे ऐसा करने से मैं तुम्हें नहीं डांटूंगा। तुम्हें क्या लगता है ऐसा बिहेव करना सही होगा? इस पर डैनियल कहता है, मैं बस इतना चाहता था कि कमोल रिटायर ना हो। इवान कहता है, ये मेरे और कमोल के बीच की बात थी, इसे तुम्हारा कुछ भी लेना देना नहीं था। वहाँ कमोल भी होता है, कमोल सब कुछ सुन रहा होता है। इवान बोलता है, डैनियल तुम्हें कमोल से माफ़ी मांगनी चाहिए, तुम कमोल से माफ़ी मांगो यहाँ आने के लिए और कमोल के लिए यहाँ पर इतनी सारी ट्रबल प्रॉब्लम क्रिएट करने के लिए, उसे परेशान करने के लिए। डैनियल कहता है कमोल से, I am sorry. Ivan कहता है, तुम्हें जो चोट लगी है वो तुम डिजर्व करते हो। इवान का मतलब कि तुम्हारे साथ जो भी हुआ है वो सही हुआ है, ऐसा ही होना चाहिए था। डैनियल ये सुनकर काफ़ी मायूस हो जाता है। तभी वहाँ पर किम आता है। किम बोलता है, कमोल तुम्हारे आदमी ने बताया कि तुम सब यहाँ पर हो। कमोल कहता है, क्या तुम्हारे लिए ठीक होगा चलना? क्या तुम ठीक हो? क्या तुम ये सब चल सकते हो? किम कहता है, मैं ठीक हूँ, अब मैं बस तुम्हें इतना बोलना चाहता था, इसलिए मैं यहाँ आया। देखो मैं पहले से बेटर फील कर रहा हूँ, मैं अब ठीक हूँ। और कमोल स्माइल देता है। किम यहाँ डैनियल को सैड देखता है। किम बोलता है, मिस्टर डैनियल। तभी इवान बोलता है किम से कि मुझे अब तक तुमसे प्रॉपरली बात करने का मौका ही नहीं मिला, मैं अपने बारे में तुम्हें बता देता हूँ, मैं इवान हूँ। किम कहता है, मैं किम हूँ। इवान कहता है, मैं डैनियल की तरफ से डैनियल ने जो कुछ भी किया उसके लिए मैं माफ़ी मांगता हूँ। मेरे भाई ने इन दिनों तुम्हारे लिए काफ़ी ढेर सारी प्रॉब्लम्स क्रिएट की हैं, तुम्हें काफ़ी परेशानी हुई है उसकी वजह से। किम कहता है, ऐसी कोई बात नहीं है। आगे किम कहता है, मिस्टर इवान क्या मैं आपसे कुछ अपनी लाइन से ज़्यादा बोल सकता हूँ? क्या मैं आपसे कुछ ज़्यादा बोल सकता हूँ? मैं मिस्टर डैनियल की तरफ से उनकी फीलिंग्स के बारे में आपसे कुछ बोलना चाहता हूँ। मिस्टर डैनियल ने जो कुछ भी किया वो बस लव और अटेंशन पाने के लिए किया, वो बस लव और अटेंशन चाहते थे। इवान कहता है, डैनियल ने जो कुछ भी किया उस सब से इन बातों का क्या लेना देना। किम कहता है, मुझे लगता है कि आपको ये नहीं पता होगा, आप नहीं जानते क्योंकि आप हमेशा काफ़ी बिजी रहते हैं, इसलिए आप ये गेस नहीं कर पाए होंगे। पॉइंट ये है कि आपने कभी भी मिस्टर डैनियल के साथ टाइम स्पेंड नहीं किया, उन्हें भी समय, उन्हें कभी आपने समय नहीं दिया। मिस्टर डैनियल को भी ज़रूरत है कि कोई उनकी केयर करे, कोई उनके लिए सोचे, स्पेशली आपसे क्योंकि आप उनके भाई हैं।
किम की बातें सुन डैनियल काफ़ी इमोशनल हो जाता है। आगे किम कहता है, मिस्टर डैनियल काफ़ी ब्रेव पर्सन है। मैं जब डेंजर में था तब उन्होंने उस समय बिना कुछ सोचे मेरी मदद की, मेरी हेल्प की। उन्होंने ये भी नहीं सोचा कि वो मुझे पसंद भी नहीं करते। मैं बस यही सोचता हूँ कि मिस्टर डैनियल को ज़रूरत है कि कोई उन्हें भी प्रोटेक्ट करे, कोई उनके बारे में भी केयर करे। ये सुन डैनियल रोने लगता है। डैनियल को पता चल जाता है कि वो किम को लेकर कितना गलत था। किम आगे कहता है, यही रीज़न है कि उसने मेरे साथ ये सब किया, क्योंकि मिस्टर डैनियल को डर था कि मैं कहीं मिस्टर कमोल को उनसे छीन ना लूं। मेरे होने से मिस्टर कमोल डैनियल से दूर चले जाएंगे, इसलिए डैनियल ने ये सब किया। कमोल ये सब किम की बातें सुनता है और कमोल को काफ़ी किम की सोच पर प्राउड फील होता है। तभी डैनियल कहता है किम से, Kim I am sorry, I am really sorry, और वो किम को गले लगा लेता है। किम कहता है इट्स ऑल राइट, कोई बात नहीं। ये सब देख कमोल स्माइल देता है। फाइनली डैनियल को उसकी गलती का एहसास हो जाता है। ये सब देख इवान कहता है कमोल से, कमोल मेरे पास तुम्हारे लिए तुम्हारे सवाल का जवाब है। मैं समझ गया कि तुम क्यों क्विट करना चाहते हो, तुम क्यों रिटायर होना चाहते हो, क्योंकि तुम्हारे पास मिस्टर किम जैसा कोई है, इसलिए तुम रिटायर होना चाहते हो। मैं तुम्हारे लिए वो सब करूँगा जो तुम चाहते हो। इस पर कमोल कहता है थैंक यू मुझे समझने के लिए। फिर इवान किम से कहता है, किम थैंक यू मेरे भाई के बारे में मुझे समझाने के लिए, मेरे भाई को समझने में मेरी मदद करने के लिए। फिर इवान डैनियल से कहता है, पर डैनियल तुम्हें अब भी माफ़ी मांगने की ज़रूरत है। डैनियल कहता है किम से, I am sorry किम और thank you for everything. Kim कहता है डोंट वरी, इसके बारे में अब तुम और मत सोचो। और यहाँ पर इनकी ये बातें ख़त्म होती है और दूसरी, दूसरी तरफ दिखाते हैं डे और ईट को। डे विपेट क्रीम के साथ होता है और डे के साथ ईट भी वहाँ आया होता है कमोल के घर। तभी वहाँ क-, किम आता है। किम कहता है ईट डे तुम भी यहाँ, तुम यहाँ सब कब आए? अगर तुम मिस्टर कमोल का वेट कर रहे हो तो वो मिस्टर इवान और मिस्टर डैनियल को छोड़ने के लिए एयरपोर्ट गए हैं, उसके लिए तुम्हें थोड़ा यहाँ वेट करना पड़ेगा, कमोल को आने में समय लगेगा। ईट कहता है हम यहाँ मिस्टर कमोल से नहीं बल्कि तुमसे मिलने आए हैं। डे कहता है मैंने सुना है कि तुम्हारे सिर पर चोट लगी है। किम कहता है हाँ तुम यहाँ देख सकते हो। फिर किम ईट को कहता है ईट चलो अंदर चलते हैं, अंदर विपेट क्रीम के साथ प्ले करते हैं, क्या तुम चलोगे? ईट कहता है नहीं तुम जा सकते हो, मैं यहाँ तुम्हारा वेट करूँगा। फिर किम केज के अंदर चला जाता है। किम डे से बात करता है। किम कहता है डे से, डे क्या तुम मुझसे कुछ बोलना चाहते हो, क्या तुम मुझे कुछ बताना चाहते हो? डे कहता है नहीं मैं बस यहाँ विजिट, विजिट करने आया था, मैं बस यहाँ यूं ही आया था। किम कहता है नहीं ये सच नहीं है, कोई बात है। डे कहता है तुम काफ़ी होशियार हो, मैं सोच रहा हूँ कि कुछ है जिसे तुम्हें जानने की ज़रूरत है।
आगे डे कहता है ये मिस्टर कमोल के फीलिंग्स के बारे में है। उस दिन जब तुम मिस्टर कमोल से मिलने उनके पब गए थे और वहाँ से मिलकर जब तुम वहाँ से चले गए थे, तब मिस्टर कमोल ने मुझे उस दिन उनसे मिलने बुलाया था और मिस्टर कमोल ने मुझसे कहा था। यहाँ पर डे कमोल से मिलने की बात करता है। सीन दिखाते हैं प्रीवियस का, जहाँ पर कमोल डे से मिलता है। उस दिन कमोल बोलता है डे से, तुम किम से तुम किम के पहले पार्टनर थे। डे कहता है हाँ, मैं और किम दोनों रिलेशनशिप में थे। कमल गुस्से में बोलता है आखिर कब से? डे काफ़ी घबरा जाता है। कमल डे के पास जाता है और कहता है मैंने तुमसे अभी कोई सवाल पूछा, उसका जवाब दो। डे कहता है जब से मैंने आपके साथ काम करना स्टार्ट किया था अपने हाई स्कूल से। डे का मतलब उसका किम के साथ रिलेशन हाई स्कूल से था। ये सुनकर कमोल और गुस्सा हो जाता है और कहता है तो ऑल दिस टाइम, इस पूरे समय, इतने समय से तुम्हारी वजह से किम सैड था, तुम किम की सैडनेस की, उदासी की वजह थे और वो तुम थे। फिर कमोल डे के कंधे पर हाथ रखता है और बोलता है, कमल गुस्से में कहता है क्या मैं बस तुम्हारी गर्दन को ब्रेक कर दूं? ये सुनकर डे काफ़ी घबरा जाता है। डे कुछ नहीं बोलता। फिर कमल कहता है अब से तुम्हारे और किम के बीच में कुछ भी नहीं है, तुम समझ गए? और डे कहता है यस सर। और यहाँ पर ये सीन खत्म होता है। फिर सीन दिखाते हैं डे और किम का, जहाँ डे कहता है किम से, किम वो तुम्हें सच में बहुत ही प्यार करते हैं। ये सब जानकर, कमल की बातें जानकर किम स्माइल देता है। किम काफ़ी खुश होता है। आगे डे कहता है मुझे तो मेरे बॉस के ऑर्डर्स मानने होते हैं, पर ऑनेस्टली सच कहूँ तो मुझे ईट के ऑर्डर्स ज़्यादा मानने पड़ते हैं। फिर वो ईट को देखता है और कहता है मुझे ईट्स के ऑर्डर कुछ ज़्यादा ही मानने पड़ते हैं। ईट नहीं चाहता कि मैं उसे छोड़कर किसी की भी किसी भी चीज़ की केयर करूँ, वो सिर्फ चाहता है कि मैं उसकी केयर करूँ। ये सुनकर किम हंसने लगता है। तभी ईट डे को देखता है और कहता है डे तुम किसके बारे में बात कर रहे हो? तुम दोनों मेरे बारे में बात कर रहे हो क्यों? डे कहता है नहीं। इत कहता है डे मैं तुम्हारा बैक ब्रेक कर दूंगा, बस तुम एक बार बाहर आओ। फिर डे कहता है हाँ मैं बाहर आ जाता हूँ, तब तुम मेरी बैक को ब्रेक कर देना। आगे डे किम से कहता है तो किम तुम्हारे और मेरे बॉस के बीच में सब कुछ नॉर्मल हो गया है राइट? किम एक्चुअली में मेरे बॉस ने तुमसे कभी प्यार करना स्टॉप ही नहीं किया, मेरे बॉस तुमसे बहुत ही ज़्यादा प्यार करते हैं। किम कहता है थैंक यू डे मुझे सब बताने के लिए। इतना कहने के बाद डे वहाँ से बाहर चला जाता है। फिर किम कहता है विपिट क्रीम से, विपिट क्रीम तुम्हारे ऑनर मालिक काफ़ी ज़्यादा क्यूट है, क्यों? किम यहाँ कमल को क्यूट बोलता है।
फिर नेक्स्ट सीन दिखाते हैं जहां कमोल अपने रूम में आता है और वहां पर किम छुपा होता है। कमोल को पता चल जाता है कि किम वहाँ छुपा है। कमोल किम को अपनी तरफ खींचता है और कमोल कहता है किम से, किम तुम क्या करना चाहते हो, तुम यहाँ क्या कर रहे थे? कमोल कहता है क्या तुम मेरा यहाँ वेट कर रहे थे? किम कहता है हाँ, डे और ईट अभी यहाँ आए थे। कमल कहता है अभी वो कहाँ है? किम कहता है अभी तो वो चले गए हैं। आगे किम कहता है कमोल, डे ने मुझे बताया कि तुम उससे उस दिन मिले थे, तुम डे से क्यों मिलना चाहते थे? डे ने मुझे इसके बारे में बताया। कमल कहता है तो तुम उसके बारे में कैसा फील करते हो, तुम उसके बारे में क्या सोच रहे हो? किम कहता है मैं फील कर रहा हूँ कि मैं काफ़ी ज़्यादा स्टूपिड हूँ और thank you मेरे पास्ट को एक्सेप्ट करने के लिए, तुमने मेरे पास्ट को एक्सेप्ट किया इसके लिए thank you so much. Kamal कहता है कैसा पास्ट, अभी यहाँ सिर्फ प्रेजेंट है और आने वाला फ्यूचर है जो हम दोनों साथ में बिताने वाले हैं। इस पर किम स्माइल देता है और किम कहता है सॉरी, I am sorry, मैंने तुम पर ट्रस्ट नहीं किया, इसके लिए I am sorry. कमल कहता है फॉर you, तुम्हारे लिए मैं कुछ भी कर सकता हूँ। इस पर किम कहता है I love you और मुझे नहीं पता कि तुम्हारी फीलिंग्स मेरे लिए मेरी जैसी सेम है कि नहीं। किम का मतलब कि मुझे नहीं पता कि तुम भी मुझसे प्यार करते हो कि नहीं। इस पर कमल कहता है मेरी फीलिंग्स तुम्हारी फीलिंग्स से अलग कैसे हो सकती है, मेरी फीलिंग्स तुम्हारी फीलिंग्स जैसी क्यों नहीं होगी। I love you, I love you lot और मैं तुमसे बहुत समय पहले से ही, लॉन्ग टाइम से ही प्यार करता हूँ। और इतना कहने के बाद कमल किम को किस करता है और यहाँ पर इन लवबर्ड्स का रोमांटिक सीन खत्म होता है। नेक्स्ट सीन दिखाते हैं टू मंथ के बाद का, जहाँ कमोल रेडी हो, हो रहा होता है किम के पेरेंट्स से मिलने के लिए। कमोल कहता है क्या मेरा आउटफिट अच्छा दिख रहा है, क्या मैं ठीक लग रहा हूँ? तभी वहाँ किम आता है। किम कमल को किस करता है और कहता है, किम कहता है कमल से तुम बहुत ही ज़्यादा हैंडसम लग रहे हो, I can not stand any more, मुझसे तो अब रहा ही नहीं जा रहा। यहाँ पर किम की नॉटी बातें स्टार्ट हो जाती हैं। इस पर कमल कहता है टू बैड, ये तो बहुत बुरा हुआ, पर तुम्हें इंडोर करना पड़ेगा, तुम्हें रुकना पड़ेगा। गुड बॉय, आज रात तक का तुम्हें वेट करना पड़ेगा, तुम्हें रात तक तो वेट करना पड़ेगा, राइट? और इतना कहने के बाद कमल किम को किस करने लगता है। किम कहता है वेट, तुम मेरे कपड़े बिगाड़ रहे हो। कमल कहता है क्या तुम्हारे पेरेंट्स जिनके कपड़े नीटली नहीं होते, जो नीटली कपड़े अच्छे से कपड़े नहीं पहनते, उन्हें पसंद नहीं करते? किम कहता है तुम कुछ ज़्यादा ही सोच रहे हो।
और यहाँ पर पार्ट टू खत्म होता है। तो आगे की इनकी रोमांटिक, नॉटी और क्यूट बातें पार्ट थ्री में, तो पार्ट थ्री भी आप ज़रूर देखें। इस सीरीज़ की जो एंडिंग है वो काफ़ी ब्यूटीफुल दिखाई गई है, तो पार्ट थ्री को मिस ना करें। तो मिलते हैं पार्ट थ्री में। अगर वीडियो पसंद आए हो तो please like, comment and subscribe and thank you so much for your lovely comments. तो मिलते हैं पार्ट थ्री में, तब तक के लिए take care, see you soon in part three. Thank you so much for watching.